प्रांसिस पर किये गए केरल कॉंग्रिस के ट्वीट पर बवाल मचा हुआ है तो केरल कॉंग्रिस ने एक बार फिर पोस्ट करके माफी मांगी है और कहा है कि किसी धर्म का तिरसकार करना कॉंग्रिस की परंपरा नहीं है दरसल आपको बता दें कि केरल कॉंग्रिस ने इटली में प्रधान मंत्री नरेंद्र बोधी और पोप की मुलाकात की फोटो साजा करते हुए तंज कसा था कि और ये भी लिखा था कि आखिरकार पोप को भगवान से मिलने का मौका मिल गया है जिसके बाद लगतार कॉंग्रिस पर सवाल खड़े हो रहे थे अब कॉंग्रिस तरफ से माफी मांगी गई है और आपको बता दें उनकी तरफ से साफतोर पर कहा जा रहा है कि किसी भी धर्म को लेकर वो इस तरीके की तिपणी करना नहीं चाते थे आपको बता दे कि पोप को भगवान से मिलने का बौका मिला है ये केरल कॉंग्रेस की तरफ से ट्वीट किया गया था तो पांच तस्वीरे आप देखे कि किस तरीके से केरल कॉंग्रेस ने ये बड़ा तंज कसा और जिसके बाद बयान बाजी और हंगामा इस पूरे मामने को लेकर हो गया अब केरल कॉंग्रेस ने एक यूटन लिया है माफी नामा यहां पर मांगा गया है लेकिन सोन्या गांधी से माफी की मांग लगतार की जा रही है अब की माफी बता है